So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं GAIL india limited के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक ने आज काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं और मैंने कल ही बोला था कि कल गाइस ये अपना जो फर्स्ट टारगेट जो मैंने दिया था उसे अचीव करके ही रहेगा और बिल्कुल हमारा टारगेट आज के दिन अचीव हुआ है और बिल्कुल स्टॉक ऊपर की ओर गया है। गाइस कुछ पैटर्न्स मैंने बताए थे और पैटर्न्स के साथ साथ जो न्यूज़ इसमें आई है उस न्यूज़ की वजह से भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है स्टॉक के ऊपर। और न्यूज़ क्या है उसको भी हम देखने वाले हैं और काफ़ी बड़ी खबर है गाइस। अगर आप GAIL limited इंडिया के अगर आप शेयर होल्डर्स हो तो बिल्कुल ए न्यूज़ ग्रेट है आपके लिए। तो गाइस काफ़ी लोगों ने प्रॉफिट कमाया होगा और काफ़ी लोग अभी भी इसमें प्रॉफिट कमा सकते हैं क्योंकि टारगेट हमारे काफ़ी ऊपर है GAIL india limited में। और बिल्कुल उन टारगेट्स के बारे में बात करेंगे, उस न्यूज़ के बारे में बात करेंगे, चार्ट्स के बारे में बात करेंगे, काफ़ी कुछ बातें और काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो गाइस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं आज हम GAIL india limited के बारे में। और गाइस क्लोजिंग कहाँ पर दी है स्टॉक ने, एक सौ अड़तीस रुपये अस्सी पैसे के प्राइस पे क्लोजिंग दी है। दो रुपये पचहत्तर पैसे तक स्टॉक बढ़ा है, टू पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट की स्टॉक में तेज़ी है। सो गाइस अब बात करेंगे सीधा न्यूज़ की, तो चलते हैं सीधा न्यूज़ पर। तो गाइस न्यूज़ पर हम आ गए हैं और अगर न्यूज़ को मैं पढ़ूँ, GAIL India Limited has acquired equity stake of 26% in ONGC Tripura Power Company, which owns and operates 726.6 megawatt gas-based combined cycle power plant in Palatna, Tripura. तो पलाटना त्रिपुरा में ONGC company 726 megawatt gas based gas के साथ जो कंबाइंड साइकिल पावर है उसे ऑन करती है ONGC कंपनी। और इस ONGC कंपनी में अगर देखा जाए तो गेल ने, गेल इंडिया ने यहाँ पर कितने परसेंट का स्टैक यहाँ पर लिया है गाइस, 26% का स्टैक बढ़ा है, 26% का स्टैक बढ़ा है, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। और इसी के साथ साथ भी स्टॉक में काफ़ी तेज़ी आएंगी और कंपनी भी इससे स्ट्रांग होती है। तो गाइस इससे बड़ी न्यूज़ क्या हो सकती है। तो अब बात करेंगे सीधा इसके चार्ट्स की। और चार्ट्स में भी मैंने कल ही बोला था और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो एक डब्ल्यू पैटर्न यहाँ पर बन रहा है, डबल बॉटम यहाँ पर बन रहा है और ब्रेकआउट मिलता है तो बिल्कुल ये स्टॉक ऊपर जाएगा ही गाइस। और फर्स्ट ब्रेकआउट तो हमारा कंफर्म हो गया था, तभी मैंने बोला था इस लेवल पे कि आप बिल्कुल इसे बाय कर सकते हो गाइस। मैंने यहाँ पर बाय कॉल दिया था और जिन जिन लोगों ने इस पर बाय किया होगा उन्होंने अच्छे रिटर्न्स कमाए होंगे। आप देख सकते हो स्टॉक अभी भी इसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया है और यहाँ से सीधा ये ऊपर की ओर ही जाएगा। डे वन टाइम फ्रेम पर हमें बात कर रहे थे और देखा जाए तो हमने शॉर्ट फ्रेम पर भी यहाँ पर देखा था कि यहाँ पर गाइस ब्रेकआउट मिला है स्टॉक सीधा ऊपर की ओर ही जाएगा। और कुछ लेवल्स मैंने दिए थे, उन लेवल्स के बेसिस पे ही मैंने बोला था कि सीधा ऊपर की ओर मोमेंटम है। आप देख सकते हो इस लेवल को ब्रेक किया, इस लेवल को ब्रेक किया, अब ये सीधा 140 का जो हमने टारगेट्स दिए हैं, कई सारे टारगेट्स हमने दिए थे, वहाँ तक जाने की कोशिश करेगा। और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल ए वाला है, मैंने बोला था कि यहाँ पर भी आप बाय कर सकते हो क्योंकि इसी सपोर्ट लेवल से स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा और बिल्कुल वही हो रहा है गाइस, स्टॉक बिल्कुल ऊपर की ओर जा रहा है। और यहाँ पर भी सपोर्ट लिया है स्टॉक ने, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया है। तो इन्हीं लेवल के बेसिस पे मैंने बोला था कि स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 200 का टारगेट। तो 200 का टारगेट मैंने किस हिसाब से दिया है, एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप इन्वेस्ट करते हो तभी आप अच्छा प्रॉफिट इसमें कमा सकते हो गाइस, क्योंकि अब ये सीधा यहाँ पर सपोर्ट लेके अगर देखा जाए तो यहाँ पर भी एक डबल बॉटम है, तो यहाँ पर सपोर्ट लेके ये सीधा दो सौ रुपये के टारगेट तक जाएगा और हमारा टारगेट अचीव होगा ही होगा। तो कुछ इस तरीके से टारगेट्स हमने रखे हुए हैं और बिल्कुल ये अचीव होंगे ही होंगे। और गाइस पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक कितना बढ़ा है, तो दस रुपये तक, दस रुपये तीस पैसे तक के रिटर्न स्टॉक ने दिए हैं eight point zero two percent के हिसाब से। और गाइस वही अगर बात करूँ वन मंथ के टाइम फ्रेम पर क्या कुछ हुआ है, छः रुपये पच्चीस पैसे तक स्टॉक यहाँ पर बढ़ा है, four point seventy two percent का रिटर्न स्टॉक ने दिया है। और छः महीने के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में गिरावट है, बट ये फिर से उछाल लेने की कोशिश कर रहा है अभी भी और ऊपर ही जाएगा ही जाएगा। और देखा जाए तो ग्यारह रुपये पंद्रह पैसे तक स्टॉक गिरा है minus seven point forty four percent के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखा जाए यहाँ पर कहाँ पर स्टॉक ओपन हुआ था, एक सौ छत्तीस रुपये दस पैसे पे स्टॉक हुआ था ओपन, एक सौ उनचालीस रुपये दस पैसे पे हुआ था स्टॉक, हाई लगाया था स्टॉक ने, एक सौ चौंतीस रुपये दस पैसे का लो लगाया है। मार्केट कैप इकसठ पॉइंट तिरसठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है और P ratio six point six one का पी रेशियो है, डिविडेंड four point sixty eight percent का है। और गाइस वही अगर बात करूँ फिफ्टी टू वीक्स का हाई और फिफ्टी टू वीक्स का लो, तो हाई की अगर बात करूँ एक सौ इकहत्तर रुपये तीस पैसे का यहाँ पर फिफ्टी टू वीक्स का हाई है और लो की अगर बात करूँ एक सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैसे का लो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और गाइस वही अब न्यूज़ की बात तो हमने कर ली, अब बात करेंगे रेजिस्टेंस लेवल्स और सपोर्ट लेवल्स की। तो रेजिस्टेंस लेवल को अगर देखा जाए एक सौ सैंतीस रुपये बावन पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ अड़तीस रुपये अट्ठानवे पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ इकतालीस रुपये सैंतालीस पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की बात करें एक सौ तैंतीस रुपये सत्तावन पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल एक सौ इकतीस रुपये जीरो आठ पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल एक सौ उनतीस रुपये बासठ पैसे का यहाँ पर दिख जाएगा गाइस। तो प्योर लेवल्स हमने डिस्कस कर लिए और ये इंपॉर्टेंट होते हैं रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स, दोनों को ही हमने डिस्कस कर लिया। अब बढ़ेंगे आगे और देखेंगे प्राइस परफॉर्मेंस क्या कुछ बढ़ रहा है घट रहा है। प्राइस परफॉर्मेंस देखा जाए तो नीचे भी जाता है ऊपर भी आता है, तो इन्हें अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं।
तो गाइस प्राइस परफॉर्मेंस में थ्री इयर्स का देखा जाए तो minus twenty one point thirty seven percent यहाँ पर माइनस में है। वन ईयर का देखा जाए थ्री पॉइंट सिक्सटी टू परसेंट यहाँ पर प्लस में है। ईयर एंड हाफ का अगर देखा जाए सेवन पॉइंट फोर्टी सेवन परसेंट यहाँ पर प्लस में है। थ्री मंथ्स का देखा जाए तो सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी सिक्स परसेंट यहाँ पर माइनस में है। वन मंथ का अगर देखा जाए सेवन पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट यहाँ पर प्लस में है और वन वीक का देखा जाए एट पॉइंट सेवेंटी सेवन परसेंट यहाँ पर प्लस में दिख जाएगा गाइस। तो प्राइस परफॉर्मेंस भी यहाँ पर प्लस में दिखाई दे रहा है। और देखा जाए यहाँ पर क्या कुछ ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज है। ट्रेड वैल्यू की अगर बात करूँ तो वन करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू है और एस्टरडे की अगर बात करूँ वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और फिफ्टी टू करोड़ का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक के एवरेज में 85 करोड़ 85 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 37 लाख के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन मंथ के एवरेज में अगर देखा जाए तो 93 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 43 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। तो ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमने दोनों ही गाइस देख लिए हैं। और बात करेंगे अगर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े, तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़ों में अगर देखा जाए तो 88% जो लोग हैं वो बिल्कुल बाय कॉल दे रहे हैं और 8% जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर सेल के लिए, 4% जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड के लिए। तो होल्ड के लिए भी कहा जा रहा है, सेल के लिए भी कहा जा रहा है और बाय के लिए भी कहा जा रहा है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए रेवेन्यूज़ भी अच्छे खासे बढ़े हैं 2017 से 2019 तक के और 2021 में ये डाउन है। और देखा जाए गाइस ये बढ़ने की कोशिश करेगा बट नेट प्रॉफिट भी यहाँ पर प्लस में है, तो ये काफ़ी पॉजिटिव चीज़ है। 2020 का अगर नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए सात हज़ार दो सौ अड़सठ करोड़ है और 2021 का नेट प्रॉफिट कम है बट ये बढ़ेगा ही बढ़ेगा और चार हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़ का नेट प्रॉफिट भी हमें यहाँ पर दिखाई दे देगा। सो गाइस अब बात करेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर देखा जाए प्रमोटर्स 51.85% के साथ है, एफ आई एस यहाँ पर 18.36% के साथ है और डी I S की बात करूँ 25.66% के साथ है और पब्लिक होल्डिंग भी 4.14% के साथ यहाँ पर दिख जाएगी। So guys share holding pattern भी हमने देख लिया और काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें थी जो हमने यहाँ पर डिस्कस कर ली है। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.